हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? दोस्तों मैं हूं जोगी और आप देख रहे हैं DramaPur. दोस्तों मार्च के महीने में इलेक्ट्रिक टू व्हीलर्स की सेल्स रिपोर्ट आ चुकी है एंड हमेशा की तरह आज भी मैं आपको बताऊंगा कि कौन सी कंपनीज रही हैं top 10 में, कौन सी कंपनीज रही हैं top 20 में। एंड दोस्तों रिवोल्ट ने किया है शानदार वापसी, कौन से नंबर पर रही है Revolt मोटर्स इस बार वो अभी आपको पता चल जाएगा। मगर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए एंड मुझे सोशल मीडिया पर भी आप फॉलो कर सकते हैं। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स का लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। Top 10 एंड top 20 जानने से पहले दोस्तों एक बार ये भी जान लीजिए कि मार्च के महीने में टोटल सेल कितनी हुई है इलेक्ट्रिक टू व्हीलर्स की। इस बार दोस्तों हुई है रिकॉर्ड तोड़ सेल। जी हां दोस्तों, अब तक की सबसे ज्यादा सेल देखी गई है। पचासी हजार छह सौ तिरासी यूनिट्स इस बार बिकी है मार्च के महीने में इलेक्ट्रिक टू व्हीलर्स की। एंड वहीं अगर हम फरवरी की बात करें तो फरवरी में पैंसठ हजार छह सौ तेईस यूनिट सेल हुई थी। इस बार बीस हजार यूनिट्स ज्यादा सेल हुई है पिछले महीने के मुकाबले, जो कि एक बहुत बड़ा नंबर है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों top 10 की पहले, उसके बाद 11 टू 20 की हम बात करेंगे। तो हमेशा की तरह नंबर 10 से शुरुआत करते हैं। तो नंबर 10 पर है दोस्तों इस बार आप सब लोगों की फेवरेट आपकी Revolt मोटर्स। जी हां दोस्तों, रिवोल्ट देखिए पिछली बार top 20 से भी बाहर थी, इस बार top 10 पर आकर के बैठ गई है एंड आने वाले समय में टॉप 5 में भी आ सकती है। सेल्स की बात करें तो इस महीने इन्होंने 1131 यूनिट सेल की है। फरवरी में इन्होंने सिर्फ और सिर्फ छियासठ यूनिट सेल की थी, top 20 से बाहर थी। डिफरेंस की बात करें तो दोस्तों फरवरी के मुकाबले मार्च में इन्होंने एक हजार पैंसठ यूनिट्स ज्यादा बेची हैं, जो कि एक बहुत बड़ा नंबर है। नंबर 9 पर है दोस्तों काइनेटिक ग्रीन एनर्जी, जिन्होंने 1641 यूनिट सेल की है मार्च के महीने में। फरवरी में इन्होंने सेल की थी 815 यूनिट्स। फरवरी के मुकाबले इन्होंने 826 यूनिट्स ज्यादा बेची हैं। दोस्तों इस बार top 10 में हमें हर व्हीकल की पॉजिटिव ग्रोथ ही देखने को मिली है, जो कि एक बहुत बढ़िया बात है। काइनेटिक ग्रीन एनर्जी पिछले महीने भी नौवें नंबर पर थी, इस बार भी नौवें नंबर पर है। आठवें नंबर पर है ओकाया एवी, जो कि पिछले बार भी आठवें नंबर पर ही थी, इस बार भी आठवें नंबर पर ही है। मार्च के महीने में ओकाया एवी ने सत्रह सौ बासठ यूनिट सेल की है। फरवरी में इन्होंने 1231 यूनिट सेल की थी। फरवरी के मुकाबले मार्च में इन्होंने 531 यूनिट्स ज्यादा सेल की हैं। सातवें नंबर पर है दोस्तों बजाज ऑटो। बजाज ऑटो ने मार्च में चवालीस सौ बयासी यूनिट सेल की हैं। फरवरी में इन्होंने 2517 यूनिट सेल की थी। फरवरी में भी ये सातवें नंबर पर थे। डिफरेंस की बात करें तो फरवरी के मुकाबले मार्च में इन्होंने 1965 यूनिट्स ज्यादा बेची हैं। सिक्स्थ नंबर पर है ओकिनावा। ओकिनावा ने मार्च में 4505 यूनिट सेल की हैं। फरवरी में इन्होंने 3840 यूनिट सेल की थी। फरवरी में भी ये सिक्स नंबर पर थे। फरवरी के मुकाबले मार्च में इन्होंने 665 यूनिट्स ज्यादा बेची हैं।
पांचवें नंबर पर है हीरो इलेक्ट्रिक। हीरो इलेक्ट्रिक ने मार्च में छियासठ सौ बावन यूनिट्स बेची हैं। फरवरी में इन्होंने अट्ठावन सौ पचपन यूनिट्स बेची थी। एंड दोस्तों फरवरी में ये फोर्थ नंबर पर थे, इस बार फिफ्थ नंबर पर आ पहुंचे हैं। फरवरी के मुकाबले मार्च में इन्होंने सात सौ सत्तानवे यूनिट्स ज्यादा बेची हैं। फोर्थ नंबर पर है एम्पियर व्हीकल्स। एम्पियर ने मार्च में 9,333 यूनिट्स सेल की है। फरवरी में इन्होंने 5,835 यूनिट सेल की थी एंड फरवरी में ये पांचवें नंबर पर थे, इस बार चौथे नंबर पर आ पहुंचे हैं। फरवरी के मुकाबले मार्च में इन्होंने तीन हजार चार सौ अट्ठानवे यूनिट्स ज्यादा सेल की हैं। तीसरे नंबर पर है दोस्तों एथर एनर्जी। एथर एनर्जी ने मार्च में बारह हजार सड़सठ यूनिट सेल की है, जो कि अब तक की हाईएस्ट है। एंड दोस्तों फरवरी में इन्होंने नौ हजार नौ सौ उनसठ यूनिट सेल की थी। तीसरे नंबर पर थे फरवरी में भी, इस बार भी तीसरे नंबर पर है। फरवरी के मुकाबले मार्च में इन्होंने इक्कीस सौ आठ यूनिट्स ज्यादा सेल की है। सेकंड नंबर पर है दोस्तों टीवीएस मोटर्स। टीवीएस मोटर्स ने भी अब तक की हाईएस्ट सेल की है। मार्च के महीने में इन्होंने सोलह हजार सात सौ इकतीस यूनिट सेल की है, जो कि एक बहुत बड़ा नंबर है दोस्तों। फरवरी में इन्होंने बारह हजार पांच सौ अड़सठ यूनिट सेल की थी। फरवरी में भी ये सेकंड नंबर पर थे एंड मार्च में भी ये सेकंड नंबर पर हैं। फरवरी के मुकाबले मार्च में इन्होंने इकतालीस सौ तिरसठ यूनिट्स ज्यादा बेची हैं। एंड नंबर वन पर है दोस्तों हमेशा की तरह as usual Ola electric. Ola electric ने भी इस महीने अपनी सबसे ज्यादा सेल की है, हाईएस्ट सेल की है दोस्तों। एंड इन्होंने मार्च के महीने में इक्कीस हजार दो सौ बीस यूनिट सेल की है। फरवरी के महीने में इन्होंने सत्रह हजार छह सौ सोलह यूनिट सेल की थी। फरवरी के मुकाबले मार्च में इन्होंने तीन हजार छह सौ चार यूनिट्स ज्यादा बेची हैं। तो दोस्तों ये तो मैंने आपको बता दी top 10 कंपनीज। अब मैं आपको बताने वाला हूं 11 टू 20 कौन कौन सी कंपनीज रही हैं। अब देखिए top 10 में तो हर कंपनी की हमें पॉजिटिव ग्रोथ देखने को मिली है, मगर 11 टू 20 में हमें तीन कंपनीज ऐसी देखने को मिली हैं जिनकी नेगेटिव ग्रोथ रही है। तो शुरू करते हैं दोस्तों नंबर 11 से। नंबर 11 पर है दोस्तों बिगोस ऑटो। फरवरी में थे ये नंबर 10 पर एंड दोस्तों मार्च के महीने में इन्होंने सात सौ इक्यासी यूनिट सेल की है। बारहवें नंबर पर है दोस्तों प्योर एनर्जी। प्योर एनर्जी ने मार्च के महीने में पांच सौ चौरासी यूनिट सेल की है। फरवरी में इन्होंने चार सौ अट्ठासी यूनिट सेल की थी। फरवरी के मुकाबले मार्च में इन्होंने 96 यूनिट्स ज्यादा बेची हैं। एंड दोस्तों फरवरी में ये ग्यारहवें नंबर पर थे, इस बार है बारहवें नंबर पर। तेरहवें नंबर पर है बेनलिंग इंडिया। बेनलिंग इंडिया ने मार्च में चार सौ यूनिट सेल की थी। फरवरी में इन्होंने तीन सौ सैंतीस यूनिट सेल की है। फरवरी में भी ये तेरहवें नंबर पर थे, इस बार भी तेरहवें नंबर पर हैं। फरवरी के मुकाबले मार्च में इन्होंने 107 यूनिट्स ज्यादा बेची हैं। फोर्टीन्थ नंबर पर है दोस्तों KLB Komaki private limited. KLB Komaki ने मार्च के महीने में 401 यूनिट सेल की है। फरवरी में इन्होंने 334 यूनिट सेल की थी। फरवरी के महीने में पंद्रहवें नंबर पर थे, इस बार फोर्टीन्थ नंबर पर आ पहुंचे हैं। फरवरी के मुकाबले मार्च में इन्होंने 67 यूनिट्स ज्यादा बेची हैं। फिफ्टींथ नंबर पर है दोस्तों 22 मोटर्स, जिसका बाउंस इन्फिनिटी स्कूटर आपको देखने को मिलता है। मार्च में इन्होंने 361 यूनिट्स बेची हैं। फरवरी में इन्होंने 414 यूनिट्स बेची थी। फरवरी में ये बारहवें नंबर पर थे, इस बार है पंद्रहवें नंबर पर। फरवरी के मुकाबले मार्च में इन्होंने तिरपन यूनिट्स कम सेल की है। तो दोस्तों टॉप 15 में सिर्फ अभी एक यही कंपनी रही है केएलबी कोमाकी, जिसने नेगेटिव ग्रोथ दिखाई है, वरना हर कंपनी ने इस बार पॉजिटिव ग्रोथ दिखाई है। सोलहवें नंबर पर है दोस्तों जितेंद्र ईवी। जितेंद्र ईवी ने मार्च में 350 यूनिट सेल की है। फरवरी में इन्होंने 308 यूनिट सेल की थी। फरवरी के मुकाबले मार्च में इन्होंने 42 यूनिट्स ज्यादा सेल की हैं एंड फरवरी में भी ये सोलहवें नंबर पर ही थे। सत्रहवें नंबर पर है ग्रीन मोबिलिटी यानी कि गेमोपाई। ग्रीन मोबिलिटी ने मार्च में 324 यूनिट सेल की है। फरवरी में इन्होंने तीन सौ सैंतीस यूनिट सेल की थी। फरवरी में ये फोर्टीन्थ नंबर पर थे, इस बार सेवनटीन्थ नंबर पर एंड फरवरी के मुकाबले मार्च में इन्होंने 13 यूनिट्स कम बेची हैं। इनकी भी हमें नेगेटिव ग्रोथ देखने को मिली है। इसके अलावा 18वें नंबर पर है दोस्तों हीरो मोटोकॉर्प का वीडा। वीडा ने दोस्तों पिछले महीने 299 यूनिट सेल की थी फरवरी के महीने में एंड इस बार इन्होंने दो सौ सत्तानवे यूनिट्स बेची हैं। फरवरी में थे ये सत्रहवें नंबर पर, इस बार है अठारहवें नंबर पर। फरवरी के मुकाबले मार्च में इन्होंने दो यूनिट्स कम बेची हैं। भले ही इन्होंने दो यूनिट्स कम बेची है मगर ग्रोथ नेगेटिव में ही काउंट की जाएगी। उन्नीसवें नंबर पर है दोस्तों Joy e bikes. Joy e bikes ने मार्च में दो सौ उनसठ यूनिट्स बेची हैं। फरवरी में इन्होंने 215 यूनिट्स बेची थी। फरवरी के मुकाबले मार्च में इन्होंने 44 यूनिट्स ज्यादा बेची हैं एंड पिछले महीने यानी कि फरवरी में थे ये 18वें नंबर पर, इस बार है 19वें नंबर पर। 20वें नंबर पर है दोस्तों आई वूमी इनोवेशंस। तो आई वूमी ने मार्च के महीने में 190 यूनिट्स बेची हैं। फरवरी में इन्होंने 141 यूनिट्स बेची थी। फरवरी के मुकाबले मार्च में उनचास यूनिट्स इन्होंने ज्यादा बेची हैं एंड दोस्तों 20वें नंबर पर थे ये पहले भी, इस बार भी 20वें नंबर पर ही हैं। तो दोस्तों ये मैंने आपको बताया top 20 companies electric two wheeler sales के मामले में मार्च के महीने में जो रही है। अब आपको कौन सी कंपनी की सेल्स रिपोर्ट ने ज्यादा चौंकाया है एंड कौन सी कंपनी की सेल्स रिपोर्ट ने आपको खुश किया है, मुझे कमेंट करके जरूर बताना। दोस्तों सेल्स रिपोर्ट वाली वीडियो में सबसे पहले आप तक लेकर के आता हूं। एंड दोस्तों मेरा हौसला बढ़ाने के लिए क्या करना है, आपको वीडियो को लाइक करना है दोस्तों, या शेयर करना है एंड एक कमेंट जरूर कर देना। बाकी इलेक्ट्रिक व्हीकल से जुड़ी इसी तरह की इंटरेस्टिंग जानकारी के लिए DramaPur को सब्सक्राइब जरूर कर देना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।